Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों, मैं हूं कपिल। तो आज की इस वीडियो में हम यूपी पुलिस मैथ को लेकर प्रैक्टिस सेट सेवन आज जब देखेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हर एक प्रैक्टिस सेट में आपको टेन क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। तो इससे पहले मैंने प्रैक्टिस सेट सिक्स तक का जो वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया। ये वो क्वेश्चन है जो आपके यूपी पुलिस में लास्ट ईयर जो आपके एग्जाम हुए उनमें किस तरीके से आपके मैथ के क्वेश्चन पूछे गए हैं और पूछे जा सकते हैं, वो क्वेश्चन हमने यहाँ पे पिक किए हुए हैं। ओके, जिन बच्चों का पहले से ही प्रैक्टिस हो रखी है उनके लिए तो काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे, ठीक है ना। जिन्होंने पहले ही अपने जो टॉपिक्स हैं वो क्लियर कर रखे हैं, सिर्फ एज ए प्रैक्टिस आप प्रैक्टिस सेट लगा रहे हो तो वेल एंड गुड। ओके, जो न्यू बच्चे हैं जिनकी थोड़ी बहुत भी तैयारी नहीं है तो देखो उनके लिए हार्ड होने वाला है, ठीक है ना। और जिनको पहले से ही उनका सिलेबस हो चुका है, बस प्रैक्टिस कर रहा है, उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की। मैंने पहले ही ऑलरेडी सॉल्व कर रखे हैं, बस मैं आपको समझाता हुआ चलूँगा कि क्वेश्चन इस तरीके से आएगा तो आपको कैसे एग्जाम में आपको सॉल्व करना है, जिससे क्या होगा हमारे पास ज़्यादा टाइम भी बचेगा आपको समझाने के लिए। ओके, तो ना पहला क्वेश्चन आपका है, मोहित ने दो सौ चालीस रुपये कीमत की एक नोटबुक खरीदी, ठीक है ना। एक बुक थी जिसकी कॉस्ट थी दो सौ चालीस रुपये। अगर वह अपनी ही इस किताब के लागत मूल्य पर दो तिहाई का लाभ चाहता है, यानी कि दो बटे तीन का वो इस पर प्रॉफिट चाहता है, तो बताइए वो कितने में इस बुक को सेल करे। उसने खरीदी कितने की, दो सौ चालीस रुपये की, यानी कि सेलिंग वो सॉरी कॉस्ट प्राइस कितना हो गया दो सौ चालीस। अब इस दो सौ चालीस पर वो प्रॉफिट चाह रहा है कितने का, दो बटे तीन का, यानी कि जितनी भी उसकी जो वैल्यू है, जितने की उसे बुक पड़ी है दो सौ चालीस का दो बटे तीन, यानी कि आपका निकल के आएगा वन सिक्सटी। वो वन सिक्सटी का सीधा सीधा प्रॉफिट चाह रहा है। तो सेलिंग प्राइस आपसे पूछा गया, तो selling price is equal to होता है कॉस्ट प्राइस प्लस प्रॉफिट, यानी कि अगर वो चार सौ रुपये में इसको सेल कर देगा तो उसे अपनी कॉस्ट के दो बटे तीन का प्रॉफिट हो जाएगा। यानी कि इसका जो ऑप्शन है प्यारे बच्चों वो आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम सही हो जाएगा, ठीक है ना। देख लीजिए सेलिंग प्राइस से किस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बने हो और आपसे वापस पूछे भी जा सकते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की, टू एंड थ्री। अब आपको आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा क्वेश्चन नंबर टू। बोला गया है यदि दो संख्याओं का जो अनुपात है वो कितना दे रखा है, एट रेशियो नाइन का दे रखा है, और उनका जो मासा है यानी कि एच सी एफ वो सिक्स है, तो बड़ी और छोटी संख्या का जो अंतर है वो क्या होगा ये आपको बताना है। दो संख्या किस रेशियो में, एट और नाइन में, तो हमने एक संख्या मान ली x nine sorry eight x, दूसरी मान ली हमने नाइन एक्स। हम रेशियो को हटाते हैं और एक कोई ना सेम वेरिएबल ले लेते हैं, ठीक है ना। तो एक संख्या हमारी होगी एट एक्स और ये हमारी होगी नाइन एक्स, ठीक है ना। अब क्वेश्चन में दे रखा है इनका जो मासा है, अच्छा जरा बताओ अगर ये दोनों संख्या है इनका जो एच सी एफ है वो क्या होगा, एक्स, क्योंकि एक्स दोनों में कॉमन आ रहा है। एच सी एफ हमारा वो पार्ट होता है जो दोनों में कॉमन आता है, तो एच सी एफ हमारा सिक्स एक्स हो गया और एक्स की जो वैल्यू है यानी कि H C F already six दे रखा है। इस तरीके से हम बोल सकते हैं इसका जो एच सी एफ है वो सिक्स हो जाएगा। तो छोटी संख्या यानी कि एट एक्स वाली हमारी छोटी संख्या होगी, एट मल्टीप्लाई सिक्स आपको मिलेगा फोर्टी एट, ठीक है ना। दूसरी संख्या निकलेगी नाइन एक्स यानी कि नाइन मल्टीप्लाई सिक्स यानी कि फिफ्टी फोर आपकी सेकंड नंबर होगी। बड़ी ये होगी, छोटी ये होगी, दोनों का जो डिफरेंस है माइनस करने पर जो भी निकल के आएगा यानी कि सिक्स, आपका ऑप्शन सी यहाँ पे सही हो जाएगा। देख लीजिए किस तरीके से आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए और आपसे वापस पूछे जा सकते हैं। बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थर्ड की। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड हमने लिया है सिंपल इंटरेस्ट से। इस चैप्टर से, इस चैप्टर से और इस टॉपिक से आपका पक्का आपको क्वेश्चन देखने को वहाँ पे मिलेगा। तो क्वेश्चन में बोला गया सेवेंटी टू हंड्रेड के मूलधन पर नौ महीने के लिए फिफ्टी अपॉन थ्री परसेंट के सालाना दर पर साधारण ब्याज क्या होगी, यानी कि सिंपल इंटरेस्ट आपसे पूछा गया है। सिंपल इंटरेस्ट का जो फॉर्मूला होता है वो होता है P R T upon hundred. Principal आपको दे रखा है सेवेंटी टू यानी कि सात हज़ार दो सौ रुपये यहाँ हमने लिख दिया। आर कितना दे रखा है फिफ्टी अपॉन थ्री, तो फिफ्टी ये रहा, थ्री ये आ गया। टाइम दे रखा है आपका नाइन मंथ, मंथ को हम चेंज करेंगे ईयर में, या तो फिर हम ट्वेल्व से डिवाइड कर देंगे, नाइन अपॉन ट्वेल्व, नाइन ये आ गया, ट्वेल्व आ ये रहा और हंड्रेड आपका फॉर्म में होता ही है। थ्री से आपका ये थ्री टाइम कट हो गया, ट्वेल्व से आपका ट्वेल्व सिक्स सेवेंटी टू यानी कि सिक्स हंड्रेड बचा, six hundred multiply fifty multiply three upon hundred, three zero से थ्री जीरो आपके यहाँ पे कैंसिल हो गए। रिमेनिंग पार्ट आपका बचा सिक्स मल्टीप्लाई वन फिफ्टी यानी कि फिफ्टी मल्टीप्लाई थ्री आपका वन फिफ्टी होता है, equals to one fifty multiply by six करेंगे तो हमें मिलेगा नाइन हंड्रेड यानी कि नौ सौ। इसका जो है साधारण ब्याज आपका नाइन हंड्रेड बनेगा। तो उम्मीद है ये भी क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। ये जो प्रैक्टिस सेट आपको करवाए जा रहे हैं बच्चों वो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में जो आपसे पूछे गए क्वेश्चन, ये वो क्वेश्चन हमने पिक किए हुए हैं, ओके। और कोशिश हमारी है हर एक प्रैक्टिस सेट में आपको डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन देखने को मिले और हर एक डिफरेंट टॉपिक से भी देखने को मिले, जिससे कि जो हमारा जो सिलेबस है वो भी साथ साथ हमारा कंप्लीट होता चले। तो अगला क्वेश्चन परसेंटेज से लिया है, बोला क्या है five upon three, three upon five से कितना ज़्यादा है। तो वृद्धि परसेंट आपको बतानी है। वृद्धि प्रतिशत होता है आपका फाइव अपॉन थ्री को माइनस करके हम देखेंगे कितना वैल्यू ज़्यादा आ रहा है। कंपेरिजन किससे करना है, थ्री अपॉन फाइव से, तो थ्री अपॉन फाइव आपका डिवाइड में रहेगा, ठीक है ना। आप एलसीएम लोगे ट्वेंटी फाइव, थ्री थ्री नाइन, ट्वेंटी फाइव माइनस का नाइन अपॉन फिफ्टीन आपका यहाँ आ जाएगा, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड परसेंट में चेंज करना है तो मिडिल का मिडिल में होता है और लास्ट वाले का पहले के साथ। ट्वेंटी फाइव माइनस का नाइन आपका बनता है सिक्सटीन और ये फाइव ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा सिक्सटीन के साथ और फिफ्टीन इंटू थ्री ये आ गया। फाइव से फिफ्टीन थ्री टाइम कट हो गया, थ्री थ्री से आपका नाइन हो गया और सिक्सटीन इंटू हंड्रेड आपका सिक्सटीन हंड्रेड अपॉन नाइन हो जाएगा। जब आप इसको डिवाइड करोगे you will get one hundred seventy seven point seven seven percent. इसका जो ऑप्शन है वो आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है ना। तो देखिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की।
तो क्वेश्चन नंबर फाइव, ओके, तो क्वेश्चन नंबर फाइव में आपसे बोला गया है ऐसी आपको एक बड़ी संख्या बतानी है, ठीक है ना, जो 18, 25 और 32 को विभाजित करती है और शेषफल कितनी छोड़ती है, टू, वन और जीरो। क्वेश्चन में बोला गया एक ऐसा नंबर बताना है जिससे हम 18 में डिवाइड करें तो आपका दो रिमाइंडर आ जाए, 25 में करें तो रिमाइंडर हमारा वन आ जाए, 32 में डिवाइड करें तो हमारा रिमाइंडर क्या आ जाए, जीरो आ जाए। आप वन बाई वन चारों ऑप्शन में से हर एक नंबर को इसमें डिवाइड करके देख सकते हो। अगर देखो पहले पे कट हो गया ऑप्शन पे तो तो वेल एंड गुड, अगर पता लगा लास्ट में जाके ही वो ऑप्शन करेक्ट आएगा, ऐसे तो हमारा ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए हम क्या करेंगे, पहले जो रिमाइंडर छोड़ रहे हैं उनको माइनस करेंगे। Eighteen minus two sixteen, twenty five minus one twenty four और thirty two minus zero thirty two. आपके जो तीनों नंबर निकले हैं इन तीनों नंबर का बस एच सी एफ आपको निकाल देना। जब आपसे बड़ी से बड़ी संख्या पूछी जाएगी तो आपको एच सी एफ निकालना रहेगा। शेषफल को माइनस करने का जो आपको नंबर मिले उनका आप फैक्टर करिए, फिर जो कॉमन पार्ट है सब में वो आपका एच सी एफ होगा, यानी कि जो एच सी एफ है आपका वो एट, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका ये रहा, क्वेश्चन नंबर सिक्स, और आपको यहाँ पे सेवन दिखाई दे रहा होगा। तो ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमने लिया है एक गोल मेज की परिधि 88 मीटर है, ठीक है। इस मेज की सतह का क्षेत्रफल आपको बताना, एक टेबल है, टेबल की जो परिधि है यानी कि सरकमफ्रेंस है वो आपको 88 दे रखी है। सरकमफ्रेंस कितना होता है हमारा, टू पाई are, to का टू आ गया, पाई का value twenty two point seven multiply R equals to eighty eight. Two से 88 फोर टाइम कट हो गया और टू से फिर फोर टू टाइम कट हो गया, सेवन यहाँ बचा, सेवन उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी कि R equals to seven into two fourteen metre हो जाएगा, ठीक है। रेडियस आ गया हमारा फोर्टीन मीटर। आपसे मेज का सतह का क्षेत्रफल, जो मेज का जो क्षेत्र सतह है वो सर्कल है, तो सर्कल का जो एरिया होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है ना। तो पाई की value twenty two upon seven multiply radius कितना फोर्टीन, फोर्टीन मल्टीप्लाई फोर्टीन, तो सेवन से फोर्टीन आपका टू टाइम कट होगा, ओके। जब आप twenty two multiply two multiply fourteen करोगे तो आपको मिलेगा six hundred, six hundred sixteen, यानी कि जो आपका ऑप्शन है वो छः सौ सोलह वाला आपका सही हो जाएगा। यानी कि बात करें करेक्ट ऑप्शन की तो ऑप्शन नंबर ए आपका एकदम सही हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे बोला गया है, तो क्वेश्चन नंबर सेवन में बोला गया है उस घन का आयतन क्या होगा, यानी कि वॉल्यूम ऑफ क्यू। तो वॉल्यूम ऑफ क्यू होता है आपका भुजा का क्यू, यानी कि साइड का क्यू, ठीक है ना। आपको पहले क्या निकालनी है, साइड, साइड जो भी निकल के आएगी उसका हम क्या कर देंगे, क्यूब कर देंगे, ठीक है ना। तो आपको दे रखा है जिसके लंबे विकर्ण का, विकर्ण का मान दे रखा है इलेवन रूट थ्री, तो घन का जो विकर्ण होता है वो होता है साइड अंडर रूट थ्री, तो विकर्ण बराबर दे रखा है eleven under root three equals to, ये फॉर्मूले में होता है ये रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल, ए का वैल्यू आपका इलेवन आ गया। तो घन का आयतन पूछा है, लिखेंगे भुजा का की भुजा हमारी आ गई इलेवन, इलेवन का की होता है थर्टीन थर्टी वन, यानी कि इसका जो ऑप्शन है वो आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की अब।
तो क्वेश्चन नंबर एट आपका ये रहा, ये लिया हमने स्क्वायर रूट से। जब आपका कुछ इस तरीके से क्वेश्चन दिया जाए अंडर रूट सिक्सटीन, फिर उसके अंदर अंडर रूट, फिर उसमें एट, फिर उसके भी अंदर अंडर रूट, उसका वैल्यू फोर दे रखा हो, तो ऐसे क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं पीछे वाले पार्ट से। तो ये जो अंडर रूट फोर होता है वो आपका टू के इक्वल होता है, ठीक है ना, टू इंटू टू फोर होता है, तो पेयर यहाँ पे टू आ जाएगा। फिर जो भी इसका निकलेगा उसका मल्टीप्लाई टू के साथ होगा, यानी कि एट इंटू टू सिक्सटीन हो गया। सिक्सटीन हमारा फोर का होता है, फोर को सॉल्व करने का हमारा सिक्सटीन से मल्टीप्लाई होगा, sixteen into four, four two का हो गया, सिक्सटीन फोर का होता है, फोर टू सा एट, यानी कि इसका जो ऑप्शन है वो आपका ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, ठीक है ना। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन हमने लिया है फ्रैक्शन से और बोला गया इसका जो व्युत्क्रम है यानी कि रेसिप्रोकल है वो कितना आपका आएगा मल्टीप्लाई करने के बाद। बोला गया माइनस तीन बटे आठ मल्टीप्लाई माइनस का सेवन अपॉन थर्टीन का व्युत्क्रम है वो क्या होगा, ठीक है। तो क्या करेंगे, पहले इसका मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, ठीक है ना। अब एट इंटू थर्टीन करेंगे तो वन हंड्रेड फोर आपको मिलेगा। व्युत्क्रम पूछा गया, यानी कि जब भी हमसे रेसिप्रोकल करना होगा तो नीचे वाली वैल्यू को ऊपर, ऊपर वाली को नीचे करके लिख देंगे, यानी कि one hundred four upon twenty one, जो ऑप्शन इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर अब टेन की। ये क्वेश्चन लिया है हमने स्टैटिक से, ओके। तो इसमें पूछा गया बहुलक क्या होगा, आपको यहाँ पे नंबर्स आपको दे रखे हैं। बहुलक आपका होता है most repeated term in the given sequence, जो भी आपको वहाँ पे सीरीज दे रखी होती है उसमें जो सबसे ज़्यादा बार नंबर रिपीट हो रहा होता है वो आपका बहुलक होता है। तो मैंने यहाँ पे एक एज ए चार्ट आपको समझाने के लिए लिख दिया है। इसमें ट्वेंटी नाइन आपका टू टाइम आ रहा है, ट्वेंटी फाइव भी टू टाइम आ रहा है, थर्टी एट जो आपका थ्री टाइम आ रहा है और ट्वेंटी वन आपका वन टाइम आ रहा है। तो इस तरीके से इसका जो बहुलक यानी कि जो मोड होगा वो आपका थर्टी एट यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों ये वो क्वेश्चन थे जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में UP POLICE MATH में आपसे पूछे गए हैं और उन्हीं बेसिस पे हम आपको ये प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करा रहे हैं। हर एक टॉपिक से आपको टेन टेन क्वेश्चन देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। उम्मीद है जो आपको जो हमारे द्वारा दिए जा रहा मटेरियल आपको काफ़ी एग्जाम में हेल्प करेगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Take care and wait for the next video.